एपिसोड 3917। किन क्षियू ऐसा लग रहा था जैसे वो मुस्कुरा रहा हो, लेकिन वो मुस्कुरा नहीं रहा था। उसने वीर के सवाल का जवाब नहीं दिया। उसने अपने लिए कुछ शराब डाली और वीर के हाथ में शराब के प्याले को देखा। वीर करहेजा सुनकर मोहित हो गया था, इसलिए वह शराब पीना भूल गया था। उसने जल्दी से इसे नीचे कर दिया। किन क्षियू ने शराब की बोतल पकड़ रखी थी। उसने वीर के लिए एक और पे डाला। उसने अपना प्याला उठाया और कहा, मैं तुम्हें फिर से खुश करूंगा। इस बार वीर ने क्यों नहीं पूछा? वह जानता था कि किन क्षियू को पता होगा कि वानर को वह किसी तरह से ले जा रहा था। अन्यथा पवित्र नेता किन क्षियू शायद उस व्यक्ति को चीज नहीं कहेगा जिसे वह जानता भी नहीं था। मंडप के बाहर घुटने टेक रहे नौ हजार राजा जमे हुए थे। उस आसमान में, उस जमीन पर, उस जीवन में, उस दुनिया में सेक्रेड लीडर द्वारा खुशी मनाना कुछ ऐसा था जिसे उसने केवल वीर को करते हुए देखा था। जब वीर ने अपना दूसरा कप गिराया, किन क्षियू ने वीर को एक और रिफिल दिया। उसने अपना प्याला उठाया और कहा, मैं तुम्हें दूसरे प्याले से खुश करूंगा। वीर ने कुछ नहीं कहा। उसने अभी अभी दिया गया तीसरा प्याला पिया। वह किन क्षियू जैसे लोगों को समझता था। अगर वह बात करने को तैयार होता तो वह उसे बताता। कुछ भी पूछने का कोई मतलब नहीं था। डिफाइड जीन जोड़ एक। वीर के दिमाग में जीनो वृद्धि की घोषणा चल रही थी, लेकिन उसने इसकी परवाह नहीं की। अगले चक्र में वे अंक उसके सिस्टम से बाहर हो जाएंगे। किन क्षियू ने सारी शराब पी ली। उसने अपना शराब का प्याला नीचे रखा और कहा, यह शर्म की बात है कि यह शरीर सिर्फ एक आत्मा है। मैं तुम्हारे साथ ज्यादा नहीं पी सकता। मेरे पास ज्यादा समय नहीं है। मेरे जाने के बाद पवित्र उद्यान का समय और स्थान का चक्र समाप्त हो जाएगा। इस मूर्ति का इस्तेमाल आप पिछले दरवाजे तक जाने के लिए कर सकते हैं। फिर आप पवित्र महल तक पहुंच सकते हैं। उसके बाद, इससे पहले कि वीर कुछ कह पाता, वो नाइन थाउजेंड किन की ओर देखने के लिए मुड़ा, जो पत्थर के मंडप के सामने घुटने टेकते हुए बार बार खुद को थप्पड़ मार रहा था।
उसका चेहरा टूटने वाला था। नंबर नौ, अब से आप मिस्टर रहेजा का अनुसरण करेंगे, किन शियू ने ठंडे स्वर में कहा। यदि वह चाहता है कि तुम जीवित रहो, तो तुम जीवित रहोगे। अगर वह चाहता है कि तुम मर जाओ, तो तुम मर जाओगे। नौ हजार राजा चौंक गए। उसके बारे में सोचने की हिम्मत नहीं हुई। उसने तुरंत उत्तर दिया, हाँ, मैं समझता हूँ। किन शियू ने ऐसा कहा, लेकिन उसने नौ हजार राजा की ओर देखा भी नहीं। उसने वीर की ओर देखा। उसकी आंखों से ऐसा लग रहा था जैसे वह आदमी उसके फेफड़ों से देख सकता है। किन शियू ने आह भरी और कहा, यह शर्म की बात है कि यह जीवन बहुत छोटा है, और मैं आपकी देखभाल नहीं कर सका। उसने वीर की ओर देखा। उसके शरीर से एक पवित्र प्रकाश रिस रहा था। जैसे जैसे रोशनी फीकी पड़ रही थी, मूर्ति पर जीवन शक्ति कमजोर होती गई। शरीर जेड जैसा दिखने लगा। जेड की मूर्ति छोटी दिख रही थी। थोड़ी देर के बाद जेड की मूर्ति में कोई जीवन शक्ति नहीं थी। यह एक गुड़िया बन गई जो वीर के हाथों में आ गई। वीर जेड स्टैच्यू को पकड़े हुए था। पवित्र बगीचा थोड़ा अलग लगा, लेकिन वह बता नहीं सकता था कि इसमें क्या अलग है। नौ हजार राजा ने खड़े होकर चारों ओर देखा। वह पागल हो गया था। वह पवित्र उद्यान के द्वार की ओर भागने लगा। इस बार जब वह भागा तो पीछे के दरवाजे से नहीं आया। वह वास्तव में दरवाजे के बाहर खड़े होने में सक्षम था। पवित्र शक्ति बुझ गई है। नौ हजार राजा हैरान और खुश थे। जब उसने वीर को देखा तो उसकी आंखों में परस्पर विरोधी भावनाएं चमक उठी। यह बच्चा नेता से कैसे जुड़ा है? सेक्रेड लीडर का आखिरी मतलब क्या था? उसने ऐसा क्यों कहा? नौ हजार राजा सोचते रहे कि क्या हुआ था। पवित्र उद्यान के प्रतिबंध पहले ही समाप्त हो चुके हैं। यह सबसे अच्छा है कि हम चले जाएं। वीर ने अपना हाथ लहराया। उसने पत्थर का घड़ा, शराब की बोतल और प्याले उठा लिए।
पहले, उन वस्तुओं को ढकने वाली पवित्र शक्ति थी। वहां कोई भी वास्तव में खाने पीने की चीजों का सेवन करने में सक्षम नहीं था। अब, चीजें अलग थीं। वीर इस मौके को हाथ से जाने नहीं दे रहा था। सामान लेने के बाद, वीर ने बाओआ को पकड़ लिया। उसने सुनहरी मछली के परिवार को पवित्र उद्यान के पिछले दरवाजे पर ले जाने के लिए आगे बुलाया। किन क्षियू ने कहा था कि पिछला दरवाजा उसे पवित्र महल तक पहुंचने में सक्षम बनाएगा। वह पवित्र जाति का हॉल रहा होगा। किन क्षियू का मकसद कुछ भी हो, वीर वहां जाने वाला था। वह इतनी दूर आ गया था, तो निश्चय ही वह अब पीछे मुड़ने वाला नहीं था। वीर कुछ ही कदम चला था जब 9000 किंग ने वीर के पीछे टेलीपोर्ट किया। वीर अचानक सतर्क हो गया। उसने 9000 राजा की ओर देखा। उसने उम्मीद नहीं की थी कि 9000 राजा उसके सामने झुकेंगे और कहेंगे, पवित्र नेता ने मुझसे मिस्टर रहेजा की रक्षा करने के लिए कहा। मैं यही करने जा रहा हूँ। मैं आपकी सुरक्षा सुनिश्चित करने जा रहा हूँ। वह तुम्हारे स्वामी के स्वरूप में केवल एक आत्मा थी। अब जब आत्मा चली गई है, तो आपको इसे इतनी गंभीरता से लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। वीर ने नहीं सोचा था कि 9000 राजा जैसा बूढ़ा आदमी इतना वफादार होगा, तब भी जब किन क्षियू आसपास नहीं था। आप ऐसा कुछ कैसे कह सकते हैं? 9000 राजा ने गंभीरता से पूछा। मैं स्वामी का सेवक हूँ। यदि यह गुरु की इच्छा है, भले ही यह मेरी मृत्यु की ओर ले जाए, मैं अपने दिए गए कार्यों को पूरा करूंगा। आपको वास्तव में ऐसा करने की जरूरत नहीं है। तुम और मैं दोनों जानते हैं कि मेरे साथ तुम्हारे साथ, मुझे खतरा होगा, वीर हंसा। 9000 राजा गंभीर लग रहे थे। एक तीखी मुस्कान के साथ उन्होंने कहा, ईमानदारी से कहूं तो, अगर गुरु ने आदेश नहीं दिया, तो मैं तुम्हें मारने के लिए हर संभव कोशिश करूंगा। चीजें अब अलग हैं। मुझमें कितनी भी हिम्मत क्यों न हो, मैं आपको कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहूंगा।